नमस्कार, मैं राम निवास कुशवाहा और आप देख रहे हैं smart food यूट्यूब चैनल। हालांकि फूड चैनल है, लेकिन मैं अभी एक ब्लॉग दिखा रहा हूँ कतर देश का। इस वक्त मैं कतर देश में हूँ और कतर देश का एक बहुत ही शानदार रिजॉर्ट का आज मैं नज़ारा दिखाने वाला हूँ। सामने में देखिए रिजॉर्ट है और चारों ओर समुंदर से घिरा हुआ है। तो चलिए आज कतर देश में, कतर बहुत सारे लोग जानते भी नहीं कि कतर क्या है। तो कतर एक देश है, गल्फ कंट्री में है, सऊदी अरबिया के बगल में, दुबई के बगल में, बहरीन, कुवैत, ये सब आजू बाजू में सब देश है। उसी के बाजू में कतर एक देश है। और आज कतर देश का एक बहुत ही शानदार रिजॉर्ट का आज हम टूर कराने वाला हूँ। ये देखिए चारों ओर समुंदर से घिरा हुआ है और ये समुंदर जो है आर्टिफिशियल बनाया गया है, समुंदर से खोद करके ये सब पानी को लाया गया है चारों ओर। बहुत ही शानदार नज़ारा। और इधर देखिए रोम, इटली के रोम के तर्ज पे यहाँ पे कनौट क्वार्ट बनाया गया है। और इसका मैं वीडियो अपने दूसरे चैनल smart vlog पे अपलोड कर चुका हूँ। और ये smart food है, हालांकि ये फूड चैनल है, लेकिन फिर भी मैं कतर का ब्लॉगिंग डाल रहा हूँ। अभी चैनल मोनो नहीं हुआ है, मोनो के बाद फिर फूड का ब्लॉगिंग आते रहेगा। तो चलिए देखिए कतर में किस तरह के शानदार बिल्डिंग होते हैं और कैसा बनावट होता है। और बिल्कुल इस समुंदर किनारे सारे के सारे बिल्डिंग ये सब बनाए गए हैं, काफ़ी ही शानदार व्यू। और देखिए मेन रोड जाने के लिए है, सामने वाला रिजॉर्ट है, होटल है, स्पा है और इसका नाम है मरसा मलज केम्पिंस्की। सामने जो रिजॉर्ट है। और यहाँ पे देखिए समुंदर का पानी सब खोद करके लाया गया है, बनाया गया है चारों ओर से। तो इस रिजॉर्ट में जाने के बाद निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता है। और ये देखिए इसमें बोट चल रहा है और इधर से पानी सिटी के अंदर भी गया है। कनौट क्वार्ट इटली के तर्ज पे बनाया गया है। इधर एक बहुत ही शानदार है। तो इधर समुंदर से एकदम गली गली में उधर अंदर पानी घूमता है। और चलिए आज मैं इस मरसा मलज केम्पिंस्की रिजॉर्ट एंड स्पा दोनों है इसमें, तो आज इसका मैं टूर कराने वाला हूँ। और आ चुका हूँ यहाँ मेन गेट पे। यहाँ देखिए सिक्योरिटी है और यहाँ आकर के घूम सकते हैं कतर देश में जो भी लोग होंगे। तो ये आ, जस्ट बगल में है, आ, इसको मैं बोल सकता हूँ पर्ल कतर के बगल में, जस्ट पर्ल कतर में यहाँ पे कनौट क्वार्ट इटली के तर्ज पे बनाया गया है, इटली के रोम के सिटी के तर्ज पे, उसी के बगल में है यहाँ पे रिजॉर्ट है। तो बहुत ही शानदार है, यहाँ पे बहुत बड़ा रिजॉर्ट है। और ये पार्ट वन है, पार्ट टू भी आने वाला है। तो एक एक नज़ारे को देखिए, काफ़ी ही खूबसूरत नज़ारा है। और यहाँ पे बाहर में इधर आकर के पब्लिक लोग घूम सकता है, अंदर जाने के लिए तो जो बुकिंग किया होगा वही जा सकता है। तो इधर हम लोग घूमने के लिए आए हैं फ्रेंड लोग, तो आज मैं इसका नज़ारा सोचा कि एक वीडियो में कैद ही कर लेता हूँ। और एक यहाँ पे बहुत बड़ा सा हॉर्स का स्टेचू दिख रहा है, तो मैं वहाँ भी चलूँगा। देखिए यहाँ पे सब जितने भी रिजॉर्ट में आए हैं लोग, सबका ये गाड़ियाँ हैं, एक से बढ़कर एक वीआईपी गाड़ियाँ यहाँ पे सब लगे हुए हैं। और ये बहुत बड़ा यहाँ पे एक घोड़ा का स्टेचू है और यहाँ देखिए लोग सेल्फी लेते रहते हैं। अभी बहुत सारे लोग आएंगे और यहाँ खड़े होकर के सेल्फी इसके सामने लेते हैं। बहुत बड़ा यहाँ पे देखिए हॉर्स का स्टेचू है और बहुत ही शानदार रिजॉर्ट है। तो इसके अंदर तो जाने का कोई अलाउ ही नहीं है, जो बुक किया होगा वो जाएंगे, लेकिन मैं चारों ओर का नज़ारा दिखाऊंगा। अभी बहुत शानदार नज़ारे अभी और आएंगे, साइड साइड से समुंदर का नज़ारा मैं दिखाऊंगा। और कतर देश में खजूर का पेड़ यहाँ आम बात है मिलना, बहुत ही ज़्यादा यहाँ खजूर के पेड़ होते हैं। और ये देखिए कितना बड़ा घोड़े का यहाँ पे प्रतिमा है, स्टेचू लगाया गया है। और मैं चलिए उधर समुद्र किनारे जाने की कोशिश करूँगा, शायद अलाउ है कि नहीं जाने के लिए। उधर देखिए लड़की लोग भी सेल्फी ले रहे हैं जो इधर रिजॉर्ट में आए हैं। तो उधर जाने के लिए इधर से रास्ता है, यहाँ पे गार्ड है, तो शायद उधर अलाउ नहीं था, गार्ड मना किया। तो चलिए मैं दूसरे साइड से समुद्र किनारे चलता हूँ। इधर भी बहुत सारे इधर शॉप वगैरह है इसी रिजॉर्ट के अंदर। तो इधर देखता हूँ साइड से कोई रास्ता होगा जाने के लिए समुद्र किनारे। और यहाँ पर भी देखिए ये सब टोरंटो क्या इधर शॉप है, कुछ रेस्टोरेंट है। तो इधर से समुद्र किनारे जाने का रास्ता है। तो आइए हम इधर चलते हैं यहाँ से, और पीछे का नज़ारा मैं दिखाता हूँ कितना शानदार व्यू है। क्योंकि उधर तो सेल्फी पॉइंट था, उधर जाने का मुझे अलाउ नहीं मिला, सिर्फ जो रिजॉर्ट में आते हैं वही जाते हैं। देखिए यहाँ पे इधर से समुद्र किनारे भी उधर जा कर के नहाने के लिए बनाया गया है। और किनारे किनारे देखिए किस तरह से पत्थर लगाए गए हैं और क्या यहाँ के नज़ारे देखिए, सब सारे के सारे आर्टिफिशियल आइलैंड बनाए गए हैं। कतर देश चारों ओर पानी से घिरा हुआ है और समुद्र के पानी खोद करके और अंदर सिटी में लाया गया है। और अंदर इधर भी चलते हैं, जहाँ तक देखता हूँ जाने का अलाउ है, उधर पीछे से दिखाता हूँ नज़ारे। बिल्कुल किनारे का नज़ारा है समुद्र किनारे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल पे बहुत सारे अभी फूड वीडियो आने वाले हैं। एक फूड चैनल मैं बनाया हूँ और एक smart vlog नहीं अगर देखे होंगे तो मेरा एक दूसरा चैनल है और उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज़रूर उसे भी वॉच कीजिए। उस पर कतर से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मैंने डाले हूँ, कतर का ब्लॉगिंग करता हूँ smart vlog पे। तो चलिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर जल्द मिलते हैं ऐसे एक शानदार वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय दोस्तों।